हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम लोग करेंगे नो your district का Marathon Lecture का पार्ट सेकंड। कल हम लोगों ने ये Lecture Series स्टार्ट करी थी, आ, लेकिन टाइम कम था या डेढ़ घंटे की क्लास के बाद भी सारी कवर नहीं हो पाई थी। वो जो डिस्ट्रिक्ट्स बच गई थी उन्हें हम लोग आज कवर करेंगे। तो अगर आप लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जल्दी से क्लास के साथ जुड़ जाएँ क्योंकि आज हम बाकी की डिस्ट्रिक्ट्स करेंगे और एक क्विक रिवीजन जो हमारी चल रही है उसको ख़त्म करेंगे। आज आपका पेपर बहुत नज़दीक आ चुका है, कम टाइम हमारे पास बचा है, मैक्सिमम सिलेबस हमारा कवर है। अब आप लोगों के लिए ये जो लास्ट रिवीजन सेट है तो ये हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। जल्दी से आप लोग एक बार आ जाएं और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दें ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ जाए। और नो डाउट आप लोगों का प्यार बहुत मिल रहा है, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग अभी जुड़ चुके हैं तो इस वीडियो को लाइक भी साथ साथ में करते रहें। तो पहले हम बात करेंगे जब तक बच्चे जुड़ रहे हैं। देखो, फाइनेंस Accounts Assistant का पेपर आप लोगों का जो है वो आ चुका है, हम लोगों के टेस्ट सारे अपलोड हो चुके हैं। इस समय अगर आप लोगों ने ये टेस्ट लिए भी हैं और अगर मान लीजिए आपने तीन टेस्ट दिए हैं, चार टेस्ट दिए हैं, मैं आपको कहूंगा कि अब टेस्ट को अटेम्प्ट मत करना। हाँ, क्वेश्चंस को आप लोग देख सकते हैं, गो थ्रू कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास ओलिव बोर्ड के टेस्ट पड़े हैं, आप लोग उसको ऑन करके सबमिट कर दो, अटेम्प्ट मत करना। ये मैं आपको अब खुद कह रहा हूं। यहाँ पे आप बस उसको गो थ्रू करो एक बार ही, आराम से देखो कि क्या क्वेश्चंस थे, क्या लेवल था। ज्यादा अब आपको उस पर जाने की जरूरत नहीं है, आप लोग अब पूरे तरीके से तैयार हैं इस एग्जाम के लिए। अब हम बात करेंगे, जैसे कि ज़्यादातर बच्चे हमारे साथ जुड़ना शुरू हो चुके हैं। आ, कल हम लोगों ने जो जो डिस्ट्रिक्ट्स करी थी, मैं आज वीडियो के लास्ट में एक मिक्स्ड एमसीक्यू सेट लाया हूं, मतलब क्वेश्चंस मैं पूछूंगा, आंसर आप लोग करेंगे, क्योंकि आज हमारी कम डिस्ट्रिक्ट बच चुकी हैं। कठुआ हम लोगों ने कर दी थी, सांबा हम लोगों ने कर दी है, उधमपुर, जम्मू, रियासी, राजौरी, पुंछ, इसके साथ हम लोगों ने कल श्रीनगर, गांदरबल को भी डिस्कस किया था, पुलवामा, अनंतनाग, शोपियां, ये हम लोग कल डिस्कस कर चुके थे। आज जो हमारी डिस्ट्रिक्ट्स बची हैं वो बचा है एक हमारा ये पार्ट जिसको हम कहेंगे बारामूला, कुपवाड़ा और बांदीपुरा, बडगाम और कुलगाम, साथ ही साथ जो हमारी चिनाब बेल्ट आती है यहाँ पे जिसे हम कहते हैं किश्तवाड़, डोडा, रामबन। तो आज इन्हीं को हम लोग डिस्कस करेंगे। जल्दी से जुड़ जाओ क्लास में, फिर इसको स्टार्ट करेंगे। लास्ट में जब वीडियो का एंड होगा तब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जो मिक्स्ड फॉर्मेट में होंगे, तो काफी मजा आएगा। जल्दी से देखते हैं। अभी अभी हमारे साथ जो बच्चे जुड़ चुके हैं, तीन सौ से ज्यादा जुड़ चुके हैं, तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। और सभी को वीडियो स्टार्ट करने से पहले बोल दूं, ऑल द बेस्ट, मजे से पेपर देने जाना, घबराना मत। पेपर में आप लोगों को बोल दिया गया है कि सीसीटीवी फुटेज भी होगी, अब हर चीज की अब देखते हैं कैसे हो पाएगी। तो आज हम शुरू करेंगे कुलगाम से और बडगाम से। देखो ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसको मैं थोड़ा सा पहले सेट कर दूं। चलो अब हम बात करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में कुलगाम, और पहले कुलगाम पे बात करेंगे फिर हम जाएंगे बडगाम पे।
जो क्वेश्चंस एग्जाम में बने हैं अभी तक इन दोनों डिस्ट्रिक्ट से बहुत कम बने हैं, लेकिन पेपर में पूछा जा सकता है। अब हम बात करेंगे क्या है ये बेसिकली। देखो, सबसे पहले अगर हम बात करें तज़किरा सदत ए सिमनानिया की, इन्होंने जो पोइट है स्वला रेशी थर्टीन सेंचुरी के, इन्होंने नाम दिया था शमपोरा, और सैयद हुस्तान हुसैन सिमनानी ने ही क्या किया था, इसे रीनेम किया था कुलगाम में। कुलगाम का मतलब होता है, अगर संस्कृत की बात की जाए, कुल का मतलब होता है क्लैन और गाम का मतलब होता है विलेज। ये संस्कृत में रखा गया था। लेकिन अब यहाँ पे हम बात करेंगे जो कैश, जिस तरीके के क्वेश्चन जेकेएसएसबी पूछता है उस पे, देखो ये चीज आपको याद रखना है, ये पूछा जा सकता है, ये पूछा गया भी है जेकेएसएसबी के द्वारा, लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन अभी तक बना नहीं है, बट पूछा जा सकता है। जो एरिया है यहाँ पे, ये हंटिंग प्लेस थी किसकी, मुगल एम्परर जो थे और जो डोगरा रूलर्स थे, जिसमें अगर हम बात करें शाहजहां की, इन्होंने यहाँ पे चिनार बाग भी रखा है, पहला पॉइंट। दूसरी चीज, हरि सिंह के टाइम पे भी यहाँ पे फेमस था ये सेंचुरी, कहाँ पे, कुतबल। अब ये पेपर में पूछा गया है, लेकिन जो पेपर में और चीजें आई हैं मैं आपको थोड़ा सा और बता दूं। सैयद हुसैन सिमनानी की अगर मैं बात करूं, इन्होंने हजरत आमिर कबीर मीर हमदानी जो है इनको इनवाइट किया था अपने पोइट के साथ, शेख नूरुद्दीन नूरानी भी आए थे और लाल देद के साथ। अब यहाँ पे पहली चीजें क्या है, आ, एक सेकेंड रुकिएगा थोड़ा सा, अगर आपको किन बच्चों को ये नहीं क्लियर दिख रहा आ, जल्दी से बता देना, सबको क्लियर है ना? ठीक है, तो आ जाओ यहाँ पे जो मेन क्वेश्चंस बनेंगे हम डायरेक्ट उसी पे चलते हैं, पेपर में जो क्वेश्चन बन सकता है यहाँ पे। तो पहला पॉइंट यहाँ पे आप लोगों को याद रखना है इनका नाम, सैयद सिमनान साहब के नाम, ये काफी इंपॉर्टेंट है, काफी फेमस पर्सनालिटी थे, रिलीजियस साइंट थे। कहाँ से बिलोंग करते हैं, कुलगाम से। इन्होंने कहा जाता है कि इनकी कोई चीज थी जो किसी स्ट्रीम में गुम हो गई थी, उसके बाद ये वहीं पे थे, सारा टाइम इन्होंने वहीं पे बताया। तो पहली चीज आपको ये याद रखनी है। इसके अलावा जो चीजें इंपॉर्टेंट है हम डायरेक्ट वहीं पे चलेंगे। आज थोड़ा सा क्लास लेक्चर को मैं शॉर्ट में रखूंगा। अगर कुलगाम की बात की जाए तो जो अहरबल है, सबसे पहली चीज याद रखना, अहरबल पेपर में पूछा गया है। अभी रिसेंटली अहरबल फेस्टिवल पहला एडिशन ऐसा था जिसको स्टार्ट किया गया है, जो पहला एडिशन है इसका, जो कह रहे हैं कि क्लियर नहीं है, आप लोग प्लीज एक बार सेटिंग्स पे जाओ, सेटिंग्स पे जाके एडवांस सेटिंग में क्लिक करके वीडियो की रेजोल्यूशन को 360 पे या 240 पे कर दो। ऊपर आपके आइकन बना होगा इस साइड पे, ठीक है, यहाँ पे जाओ, अभी आपको 144 दिखा रहा होगा, क्लियर करो इस पे जाके 360 या फिर आप इसको कर सकते हो, ठीक है। जिसको क्लियर नहीं दिख रहा आप इसको सेटिंग्स में जाके चेंज कर दो, आपको क्लियर दिख जाएगा। कुलगाम रिसेंटली न्यूज में क्यों था वो आपको याद रखना है। यहाँ पे एक आर्कियोलॉजिकल साइट जो है वो मिली है नियर विलेज, जिसे क्या गया है, कुटबल के पास मिला गया है ये। और यहाँ पे फर्स्ट सेंचुरी सिविलाइजेशन के जो आर्टिक्राफ्ट्स हैं और जो कुशाना किंग्स के हैं वो मिले हैं। तो इस वजह से पहला पॉइंट तो आपको याद रखना है। एग्जामिनर ने अभी तक ये क्वेश्चन नहीं पूछा है पेपर में, लेकिन ये पेपर में पूछा जा सकता है।
ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको याद रखना। आ, जो अहरबल फेस्टिवल एक आ गया, दूसरी चीज क्या थी, कुतुबल में अभी आर्कियोलॉजिकल साइट अभी हाल ही में मिली है और जिसमें फर्स्ट सेंचुरी के मिले हैं। अब ये भी पूछा जा सकता है कि किस किंग को बिलोंग करते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन जेकेएसएसबी अलग अलग तरीके से फ्रेम कर सकता है। राइस बॉल की अगर मैं बात करें तो पहले मैंने बताया आपको, इस समय अगर क्वेश्चन बनता है तो पुलवामा था, पहले कुलगाम था, और ओल्ड कुलगाम जो था वो किसके किनारे पे था, कावल के। लेकिन अगर टोपोग्राफी पे हम नहीं जाएंगे, जो क्वेश्चंस यहाँ पे आप लोगों को दिख रहे हैं ये इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट आपको याद रखना है हजरत सैयद हमदानी जी के बारे में यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा। इस्लाम प्रीच करने के लिए सैयद मोहम्मद हुसैन को भेजा गया था, सिमनानी जी को। अहरबल सबसे इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन आएगी Tourist डेस्टिनेशन में, कहाँ पे है, तो ये अहरबल आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, ये मिलेगा कुलगाम में। इसके बाद आ, काफी सारी चीजें हैं और फर्स्ट एवर अहरबल फेस्टिवल जो है ये अभी हाल ही में 25 नवंबर में कंडक्ट हुआ है, करंट अफेयर्स में भी पूछा जा सकता है और ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। अब हम लोग यहाँ पे जो हम लोगों ने डिस्ट्रिक्ट को डिस्कस किया, देखो कुलगाम के बारे में ये क्वेश्चंस बन सकते हैं, अभी तक पेपर में नहीं पूछे गए। कुलगाम के बाद हम हम बात करेंगे यहाँ पे बडगाम की। बडगाम से मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि अगर एग्जामिनर चाहे तो बहुत क्वेश्चंस बन सकते हैं, अभी तक पूछे नहीं गए हैं उतने, लेकिन जो जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उस पर हम बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों को बता दें, बडगाम जो है ये किसका पार्ट था, ये पार्ट था बारामूला का। पेपर में इस तरीके के क्वेश्चन आए हैं कि मान लीजिए रियासी किससे अलग हुआ है, पेपर में पूछा गया है। गांदरबल के बारे में पूछा गया है कि पहले कौन सी डिस्ट्रिक्ट के साथ था, श्रीनगर के साथ था। वैसे ही आपको याद रखना बडगाम पहले किसका पार्ट था, बडगाम पहले पार्ट था बारामूला का। आ, दूसरी चीज अगर हम बात करें, तहसील था यहाँ पे ओल्ड रिकॉर्ड्स की अगर हम बात करें तो इस जगह को क्या कहा जाता है, परगान देशु। ये क्वेश्चन पेपर में जेकेएसएसबी ने दो बार अभी रिसेंटली पूछा है, इसीलिए ये पॉइंट को याद रखना। आज मैं सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को डिस्कस करूंगा जो आप लोगों के सामने है। परगान परगाना देसु जो है बडगाम को पहले कहा जाता था, पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें according to the chronicles of Khwaja Azam Dimari, तो the area was known as Didambarg, ये भी पॉइंट याद रखना, एंड वॉज डेंसली पॉपुलेटेड। और यहाँ पे इसलिए कहा जाता है कि जो घर थे वो बिल्कुल साथ में थे। अगर आप किसी एक घर की छत पे किसी बकरी को छोड़ दोगे, दूसरी घर की जो है वहां से निकलेगी, नदर्न हाउस टॉप पे छोड़ोगे तो सदर्न पे निकलेगी। अब ये चीज क्या इंपॉर्टेंट है ये नहीं, देखो कई बार एग्जामिनर क्या करता है, एज it is इस वर्डिंग को उठा के डाल देगा, पेपर में पूछा जाएगा कि ये किस डिस्ट्रिक्ट के बारे में कहा गया है, ठीक है। अभी तक पूछा नहीं गया लेकिन पूछा जा सकता है। और बहुत सारे लोग इसीलिए बडगाम को क्या कहते हैं, बडगाम का मतलब कहते हैं कि बिग विलेज, क्योंकि काफी ज्यादा डेंस पॉपुलेशन जो है यहाँ की देखने को मिलती है, ठीक है।
अब हम आते हैं यहाँ पे थोड़ा सा और मोहम्मद गजनवी की बात गजनी की बात करें तो इन्होंने इस दो अटेम्प्ट किए थे कश्मीर को इन्वर्ट इन्वेड करने के लिए through Poonch gate presently boundary of district Budgam in Khag area. अब ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, जेकेएसएसबी ने एक शिफ्ट में यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा था। पहला ध्यान रखना, किसने किया था? मोहम्मद गजनी गजनी ने किया था। दो अटेम्प्ट किए थे टोटल इन्वेड करने के कश्मीर को इलेवेंथ सेंचुरी में। कहाँ से किया था? पुंछ गेट के थ्रू किया था, जिसका नाम अब क्या रखा है आज की डेट में प्रेजेंटली इसे हम बाउंड्री डिस्ट्रिक्ट कहते हैं। बाउंड्री है जो बेसिकली बडगाम डिस्ट्रिक्ट की खाग एरिया, वहाँ से 1814 की अगर हम बात करें, सिख रूलर जो थे रंजीत सिंह जी, इन्होंने क्या किया था? इन्होंने भी पहला अटेम्प्ट किया था कश्मीर को कैप्चर करने का यहीं से। इसीलिए ये जगह काफी इंपॉर्टेंट है। और हाँ, साथ ही में आप लोगों को करंट अफेयर्स में तो पता ही है, पहली टीबी फ्री डिस्ट्रिक्ट अगर पूछा जाए इंडिया की कौन सी है, तो ये करंट इवेंट्स में आता है, तो ये भी आपकी कौन सी है? ये है बडगाम। ठीक है, पहला पॉइंट। दूसरी चीज, ह्यून सैंग वापस से आप लोगों के फेवरेट हैं, इन्होंने भी जब पुंछ में विजिट किया था तो यही रूट को लिया था। अब थोड़ा सा मैप पे आएँगे तो आपको चीजें क्लियर होना शुरू हो जाएँगी। बडगाम से आप लोग देख सकते हैं पुंछ बिल्कुल नजदीक है, तो बडगाम से ही होते हुए ये पुंछ की तरफ गए थे। अब पुंछ में इन्होंने काफी सारी चीजें कही हैं। कल हम लोगों ने आपको कहा था कि पुंछ फेमस है अपने हॉर्सेज, फाइन टी, ग्राफिक्स को लेके, तो ये सब आपके जो क्लोज फ्रेंड हैं और एग्जामिनर के भी ह्यून सैंग ने ही कहा है। ठीक है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि यहाँ इस, इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट से बहुत क्वेश्चन बन सकते हैं, अभी तक पूछा नहीं है, तो कोई एक्सपेक्ट आप मान के चल सकते हैं कि आपको फाइनेंस में भी देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद चरार शरीफ बहुत इंपॉर्टेंट एक Tourist Dest के रूप में आपके सामने है। शेख नूरुद्दीन जो हैं, जिन्हें अलमदार ए कश्मीर, पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है, अलमदार ए कश्मीर किसे कहा गया है, तो शेख नूरुद्दीन को कहा गया है। ये इनकी रेस्टिंग प्लेस थी जिसे चरार ए शरीफ भी कहा जाता है, ये भी आपको बडगाम में देखने को मिलेगी। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट याद रखना। अभी तक पेपर में क्वेश्चन जो है चरार शरीफ पे नहीं आया, लेकिन आ सकता है अलमदार कश्मीर पे क्वेश्चंस बना है। इसके अलावा अगर हम बात बात करें तो एक प्रोमिनेंट विलेज है जिसका नाम है नरसुला पोरा, जिसका नाम किसके नाम पे रखा गया है? बाबा नासिर के नाम पे। और अगर हम बात करें सबसे इंपॉर्टेंट तहसील की, चडोरा, अभी हाल ही में डिलिमिटेशन कमीशन के बाद भी ये न्यूज में काफी ज्यादा थी, तो इसीलिए ये चीज आपको मे बी इस पेपर में ना दिखे, लेकिन आने वाले पेपर में आपको दिख सकती है। अब जो चडोरा जगह है इसकी एक अपने आप में ही, एक बडगाम में ही काफी ज्यादा रिच History है। अब वो History क्या है मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेंगे मलिक हैदर जो बिलोंग करते थे इस जगह से, influential landlord and close friend of Jahangir. अब जहांगीर ने चडोरा के बारे में स्पेसिफिकली मेंशन किया है तुजुक ए जहांगीरी में। अब ये पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जाएगा तुजुक ए जहांगीरी में कौन सी ऐसी जगह है जहां पे स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है जहांगीर के द्वारा, तो वो जगह का नाम याद रखना। अब यहाँ पे बोला क्या गया था, यहाँ पे ये लिखा गया है कि यहाँ पे अब एक ट्री के बारे में मेंशन किया गया था जो कि अगर आप उसकी किसी एक ब्रांच को खींचोगे तो वो पूरा का पूरा मुरझा जाएगा, और उस ट्री का नाम भी याद रखना, हलथल उस जगह का नाम था। आज की डेट में आपको ऐसा कोई भी ट्री नहीं दिखेगा, बट मेंशन है तुजुक के जहांगीरी में इस ट्री का नाम भी याद रखना। अब ये क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछे गए हैं, चांसेस ऐसे हैं कि ओएमआर बेस्ड एग्जाम जो आपका है उसमें इस तरीके के क्वेश्चंस को फ्रेम किया जा सकता है इनके द्वारा, तो इसीलिए आप लोगों को ये पॉइंट याद रखने हैं, इसीलिए मैं हाईलाइट कर रहा हूं यहाँ पे। चडोरा अभी खासतौर पे डिलिमिटेशन के बाद भी न्यूज में था, जहांगीर ने मेंशन किया है इसके बारे में, किसमें, तुजुक के जहांगीरी में, जिसमें लिखा गया है स्पेसिफिकली एक ट्री के बारे में, तो ये याद रखना। इसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको मीर शमसुद्दीन इराकी की भी ग्रेव दिखेगी, जो काउंसलर थे last narrative ruler of Kashmir, जिनका नाम था यूसुफ शाह चक। अब मुझे बताओ यूसुफ शाह चक को किसने मारा था, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ। जो लिखने की ब्लर है मैं आपको बता देता हूं, सेटिंग्स पे जाओ, आप सेटिंग्स पे जाके क्वालिटी को चेंज करके एडवांस पे क्लिक करो, 360 डिग्री इसको कर दो, 360p आपको ये दिख जाएगा। किसने मारा था इसे, हाँ किसने मारा था, बिल्कुल सही, अकबर ने इन्हें मारा था, याद रखना, ठीक है। इनके जो बेटे थे याकूब चक, ये भी यहीं थे, और इनके जो ट्यूटर थे अली दर, ये भी इसी एरिया से बिलोंग करते हैं। लेकिन यहाँ पे मेन नाम क्या याद रखना है आपको, यूसुफ शाह चक का। इसके बाद अगर हम बात करें जहांगीर ने, अब देखो बडगाम की हम बात कर रहे हैं स्पेसिफिकली, बडगाम में जगह है चंडोरा, चडोरा जो जगह है उसका नाम बदल के क्या रख दिया गया था, नूराबाद, नूराबाद। अब ये क्या है, ये भी अभी तक नहीं पूछा गया एग्जाम में, बट ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। यहां पे पूछा जा सकता है कि किस जगह का नाम नूराबाद रख दिया गया था, लेकिन वो इतना फेमस नहीं हुआ था लोगों के में, तो वापस से इसका नाम चडोरा रख दिया गया था, तो ये पॉइंट याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट पे अगर हम बात करते हैं बडगाम की ही, एक सेकेंड रुकिएगा, एक सेकेंड जी, बडगाम की अगर हम बात करें, अब यहाँ पे अभी तक हम लोगों ने बात की बडगाम में चडोरा एरिया की, लेकिन बडगाम में ही एक जगह है बेरवा, जिसको हम लोग पहले कहते थे बहरूप। आ, ये काफी फेमस है अपने स्प्रिंग को लेके। यहाँ पे आपको केव दिखेगी किसकी, आ, एक गुफा है जिसमें फेमस शिवाइट फिलोसोफर जो थे अभिनव गुप्त, वो गए थे अपने कुछ एसोसिएट्स के साथ 10वीं और 11वीं सेंचुरी में, लेकिन उसके बाद कभी वापस नहीं आए।
1760 एडी में दुरानी गवर्नर जो थे बादल खान खातक, इन्होंने कंस्ट्रक्ट करा था फोर्ट्रेस इन बेरवा। बहुत इंपॉर्टेंट है। अठारह में ये डिस्ट्रॉय हुआ था अर्थक्वेक के बाद, लेकिन वापस से इसको रिपेयर किया किया गया था। किसके द्वारा रिपेयर किया गया था? अब्दुल्ला खान के द्वारा 1800 जो बेसिकली फोर्ट्रेस था, अगर पूछा जाए रिपेयर किसने किया था और वापस से अठारह में डिस्ट्रॉय हो गया था। आज की डेट में आपको ये नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कंस्ट्रक्ट किसने किया था और रिपेयर किसने किया था। फिर वो आपका आ, बादल आ, ये क्या नाम लेते हैं यहाँ पे फोर्ट जो बेरवा का फोर्ट है वो हो या फिर जो आपके बाहू फोर्ट है इस पे पूछा जा सकता है, रामनगर फोर्ट है, जितने भी फोर्ट हैं आप लोगों को बताने चाहिए पेपर में, इन पे क्वेश्चन बने हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, यहाँ पे राजा बेरवा जो थे, जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे जो पूछा जा सकता है, देखो यहाँ पे आपको एंशिएंट डे, डेज में बुद्धिज्म के बारे में भी लिखा गया है, लेकिन ऐसा पेपर में ऐसा क्वेश्चन नहीं बनेगा। हाँ, पेपर बन सकता है जम्मू डिस्ट्रिक्ट के ऊपर कि जम्मू में कौन सी ऐसी साइट है या कौन सी ऐसी जगह है जहां पे आपको बुद्धिज्म के स्टार्टिंग में बुद्धिज्म का थोड़ा सा इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा। अम्बरा जगह जो है उसको याद रखना, पेपर में ये चीज पूछी जा सकती है। काफी सारे पोइट जो थे वो यहाँ से बिलोंग करते हैं, पोइट्स और काफी सारे राइटर्स जो है कश्मीर लैंग्वेज के यहाँ से आए हैं। इनके नाम को एक बार गो थ्रू कर लेना आप लोग। आ, मैंने इसको पूरा डिटेल में पढ़ाया है आपको जब हमने बडगाम डिस्ट्रिक्ट को पढ़ा था। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, प्रोमिनेंट आगा फैमिली जो है कश्मीर की, वो भी बडगाम से बिलोंग करती है। लेकिन अब डायरेक्ट अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे आना है तो मैं उस पर आता हूं। बडगाम की अगर हम बात करें तो पहली टीबी फ्री डिस्ट्रिक्ट है। अगर एग्जामिनर पूछता है कि पहली टीबी फ्री यूटी कौन सी है या पहली टीबी फ्री स्टेट कौन सी है, तो उसमें नाम होगा लक्षद्वीप और हिमाचल प्रदेश। ठीक है, जुगू खैरान बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली टूरिस्ट विलेज बनाई गई है बडगाम की तीन नवंबर को। अब ये देखो, ये जो डेट है ना यहाँ पे लिखी हुई, ये काफी रिसेंट है। दूध पथरी को एक और नाम से जाना जाता है, जल्दी से इसका नाम बताएं। पहले दूध पथरी का नाम बताएं, किस नाम से इसे जाना जाता है। आज एक और नाम है इसका और पेपर में उसको पूछा गया है, दूध पथरी के बारे में पूछा गया है। दूध पथरी को एक और नाम से जाना जाता है, जल्दी से बताएं क्या है। तोसा मैदान बहुत इंपॉर्टेंट है, तोसा मैदान भी पेपर में पूछा गया है। कहाँ पे देखने को मिलेगा? बडगाम में। अब दूसरी चीज अब यहाँ पे देखें, युस्मर्ग। युस्मर्ग को कहा जाता है यहाँ पे क्या? मिडो ऑफ जीसस। तो ये भी याद रखना, Tourist डेस्टिनेशन की फॉर्म में ये क्वेश्चंस बहुत बार पूछे गए हैं। वैली ऑफ मिल्क पेपर में ये नहीं पूछा गया था आ, कि दूध पथरी कहाँ पे, पेपर में पूछा गया था कि दूध पथरी वैली ऑफ मिल्क आपको किस डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगी। तो इसलिए याद रखना इसकी Tourist डेस्टिनेशन इंपॉर्टेंट है और इसके अलावा जो मैंने आपको स्टार्टिंग के नाम बताए हैं वो सब काफी इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं थोड़ा सा और डिटेल में। शोपियां और पुलवामा हम लोगों ने कल डिस्कस कर लिया था। एक सेकेंड रुकिएगा, एक सेकेंड।
ठीक है, अब हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर लिया है बडगाम और कुलगाम को भी। अब हम चलेंगे थोड़ा सा डिटेल में कहाँ पे, जिसमें बारामूला हम लोगों ने कल डिस्कस कर लिया था, आज हम कुपवाड़ा और बांदीपुरा को करेंगे, फिर हम चलेंगे जो हमारी दो तीन डिस्ट्रिक्ट्स रह गए हैं उन पे। कुपवाड़ा की अगर बात करें तो पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन ये बना है कि कुपवाड़ा किस डिस्ट्रिक्ट से अलग हुआ है। कुपवाड़ा भी अलग हुआ है बारामूला से, पहला पॉइंट। लेकिन कुपवाड़ा कब अलग हुआ है तो ये हुआ है 1979 में। आमतौर पे आपको 2007 में बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट्स अलग होती हुई दिखेंगी कि जो एग्जिस्ट करी थी, सांबा हो गया या आपके बाकी सारी डिस्ट्रिक्ट होगी, लेकिन कुपवाड़ा काफी पहले यहाँ से अलग हो चुकी थी। किससे हुई है? बारामूला से। और बारामूला काफी बड़ी डिस्ट्रिक्ट है कश्मीर की, नॉर्दर्न कश्मीर की अगर हम बात करें। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे जो बेसिकली ज़्यादातर एरिया है वो बॉर्डर के साथ कनेक्टेड है, इतना क्वेश्चंस यहाँ पे नहीं बनेंगे, लेकिन जो इसकी Tourist डेस्टिनेशंस हैं उस पे क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं। तो डायरेक्ट Tourist डेस्टिनेशन पे आते हैं। पहला आपको भद्रकाली टेम्पल देखने को मिलेगा, जो डॉर्मेंट वॉल्केनो है यहाँ पे वो देखने को मिलेगा। इसे जो सोयाम भी कहा जाता है। बेंगुस वैली आप इसको कह सकते हैं। बेंगुस जो है गोल्फ कोर्स प्रपोज किया गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, बहुत बार पेपर में देखने को मिला है। केरान वैली भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे लोलाब गेट। लोलाब गेट क्यों इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताऊंगा। लोलाब गेट में आता है आपका लोलाब वैली, जिसको बहुत सारे पोइट्स ने अपने पोइट्री में लिखा है, जैसे आप देख सकते हैं डॉक्टर अल्लामा इकबाल, फैजल, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन किया है लोलाब गेट के बारे में, और ये पेपर में पूछा गया था। लोलाब पूछा गया है कि किसने बनाया था। बेसिकली राजा लोलो के बारे में आप लोगों को क्वेश्चन देखने को मिला था पेपर में, आ, मैंने डिस्कस भी किया था। अब यहाँ पे जो चीज है ये आप लोगों को पॉइंट थोड़ा सा याद रखना है। एक केव है यहाँ पे, कहाँ पे? मडमडाओ में, जिसको नोन जो कहा जाता है कारा रूस। कारा रूस बेसिकली कहा जाता है, ये एक रास्ता है जो रशिया को जाता है। इस समय आप लोग अवॉइड करना इस जगह से ट्रैवल करना, ठीक है, कहीं वहां पे आप गलती से यूक्रेन ना पहुंच जाओ, फिर आपको वापस लेके आना मुश्किल हो जाएगा थोड़ा सा। बट याद रखना, पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन अभी तक ये नहीं पूछा, पेपर में ये पूछा गया था कारा रूस कहाँ पे है, लेकिन आपसे पूछा जा सकता है कि किस जगह पे है, किस डिस्ट्रिक्ट में है, तो इस डिस्ट्रिक्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए। और साथ ही साथ जो मैंने आपको बताया है लोलाब गेट और बंगुस वैली बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपर में बहुत बार ये पूछा जा चुका है। नेक्स्ट पे आते हैं बांदीपुरा पे। अब उस डिस्ट्रिक्ट में Tourist डेस्टिनेशन काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग बांदीपुरा की अगर हम बात करें तो बांदीपुरा भी आपकी छोटी डिस्ट्रिक्ट मानी जाती है, ज्यादा इतना इसमें है नहीं, बट एक चीज है जो आपको बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें आप लोगों को क्या देखने को मिलेगा। हसन खुमामी की अगर हम बात करें तो ये ग्रेट हिस्टोरियन थे, इनकी बर्थ प्लेस है। किस डिस्ट्रिक्ट से अलग हुई है तो ये भी अलग हुई है बारामूला डिस्ट्रिक्ट से। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, यहाँ पे आप लोगों की जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे टेरेस गार्डन एक बनाया गया है जिसका नाम है निशात बाग, जो श्रीनगर में है। स्पेसिफिकली सेम मिलता जुलता। आमतौर पे अगर पेपर में क्वेश्चन पूछा गया निशात गार्डन कहाँ पे है, ठीक है, और अगर आपसे पूछा गया निशात पार्क कहाँ पे है, तो इस पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। निशात गार्डन आपका है श्रीनगर में, लेकिन निशात पार्क आपका कहाँ पे है? निशात पार्क आपका है बांदीपुरा में, ठीक है। यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब ये बांदीपुरा की अलग है। अब पेपर में क्वेश्चन क्या पूछा गया था, ये क्वेश्चन पेपर में आया है, बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आपको फाइनेंस Accounts Assistant में भी देखने को मिले, क्योंकि क्वेश्चन वाकई में बहुत अच्छा है। बांदीपुरा फेमस है अपने तीन ए को लेके। एग्जामिनर क्या करेगा, एक ए और ऐड कर देगा, जिसमें आपको बोलेगा कि मान लो कि इनमें से कौन सा ऐसा ए है जो थ्री ए नहीं है। अगर स्टैंडर्ड पेपर सेट करना होगा जेकेएसएसबी को तो इस तरीके से कर सकता है। बट तीन ए के लिए कौन सा डिस्ट्रिक्ट ऐसी है जो फेमस है अपने फ्रेज के लिए, जो थ्री ए की अगर हम बात करें वो है बांदीपुरा। अब वो तीन ए क्या है, जिसमें आता है इल्म यानी कि नॉलेज, अदब यानी कि गुड हैबिट्स, और एक आता है आब यानी कि वाटर। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये इस पूरे लेक्चर में, इस पूरी डिस्ट्रिक्ट के अगर हम बात करें तो ये जो थ्री ए है तो इसमें ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं बांदीपुरा का नाम पड़ा कैसे। देखो बहुत सारे वजह से ये कहा जाता है, मैंने आपको बताया है, बूंद ऑफ वुलर कहा जाता है, बूंदेपुर कहा जाता है, बांदेपुर कहा जाता है, बांदेपुर कहा जाता है। अब ये काफी सारे नामों की वजह से इसको कहा जाता है, तो इतना ये पेपर में नहीं आएगा क्योंकि एक स्पेसिफिक इसका नहीं है। थ्री एज ट्रिपल ए जो भी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बांदीपुरा की अगर हम बात करें तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग लिंक था नॉर्थ इंडिया का और सेंट्रल एशिया का via silk route. Silk route के बारे में हम लोगों ने एक डिस्ट्रिक्ट के बारे में और पढ़ा था, वो जल्दी से बताओ कौन सी थी, पहले ये बताओ। जो लिख रहे हैं छोटा अमरनाथ भी है वो Tourist Dest में करेंगे, लेकिन हम लोगों ने जो डिस्कस किया था सिल्क रूट के बारे में, कौन सी ऐसी जगह थी जो कि अभी रिसेंटली हम लोगों ने पढ़ी थी, उसके बारे में जल्दी से बता दो। राजौरी नहीं था, जल्दी से बताओ। गांदरबल, बिल्कुल सही। ये छोटी छोटी चीजें जो मैं अभी पूछ रहा हूँ ना, अभी आपसे मैं क्वेश्चंस पूछूँगा मिक्स करके सारी डिस्ट्रिक्ट को, तो देखेंगे कितने बच्चे बिना ऑप्शंस के आंसर करेंगे। पाजलपुरा विलेज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो ये पॉइंट है अभी तक पेपर में ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया, लेकिन आपको बता दूँ ये जो पॉइंट है ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको पेपर में पूछा जा सकता है, नोट डाउन कर लेना। जो अभी तक नहीं पूछे गए वो फाइनेंस में पूछे जाएँगे, इसको आप लोग मान के चल सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे थोड़ी सी और डिस्कस करेंगे। पाजलपुरा विलेज जो है वहां पे कस्टम इमिग्रेशन डिपार्टमेंट था, जिसे अब एक फॉरेस्ट चेक पोस्ट बना दी गई है। पहले प्रॉपर एक कस्टम इमिग्रेशन डिपार्टमेंट था, इसीलिए कहा जाता है कि एक कनेक्टिंग लिंक था सेंट्रल एशिया और नॉर्थ इंडिया के बीच में, जिसे, जिसकी वजह से बांदीपुरा को कहा जाता है gateway to Central Asia. Paper में पूछा जाएगा कि कहाँ पे आपको कस्टम और माइग्रेशन इमिग्रेशन डिपार्टमेंट मिलेगा, किस डिस्ट्रिक्ट में है, किस विलेज में है, तो बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट है और पाजलपुरा विलेज है। Tourist डेस्टिनेशन की अगर हम बात करें, सबसे इंपॉर्टेंट हजार बार ये क्वेश्चन तो आप लोगों ने एमसीक्यूज की फॉर्म में देख लिया होगा। वुलर लेक बहुत इंपॉर्टेंट है, किधर बिलोंग करती है? बांदीपुरा निशात पार्क, मैंने आपको बताया किसने, किसके कहने पे बनाया गया था? बख्शी गुलाम मोहम्मद के कहने पे बनाया गया था, जो उस समय प्राइम मिनिस्टर थे जम्मू कश्मीर के। 1954 में उन्होंने कहा था, क्यों कहा था? जो निशात गार्डन है सेम उससे मिलता जुलता कहा गया है। अब एक और आपके लिए क्वेश्चन है, सेम मुबारक मंडी से मिलता जुलता एक आ, आप कह सकते हैं फोर्ट या दरबार बनाया गया था किस डिस्ट्रिक्ट में? जल्दी से आंसर बताओ, जल्दी से बताओ। छोटा अमरनाथ भी आप लोगों को कहां पे देखने को मिलेगा? वो भी आपको देखने को मिलेगा बांदीपुरा में, जिसे दानेश्वर के नाम से भी जाना जाता है। दर उल उलूम रहीमिया भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। रजौरी उसका आंसर नहीं है, इसका आंसर है पुंछ। कल हम लोगों ने डिस्कस किया है। ये क्वेश्चन अभी तक पूछे नहीं गए हैं, लेकिन पूछे जा सकते हैं। तो ये थी आपकी बड़, अगर हम बात करें बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट, बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट काफी इंपॉर्टेंट है दो चीजों के लिए। एक तो आपको मैंने बता दिया थ्री ए, और दूसरी अगर हम बात करें तो आपका ये जो कस्टम डिपार्टमेंट का था। अभी तक सांबा, कठुआ, जम्मू, उधमपुर, रियासी, राजौरी, पुंछ, बारामूला, कुपवाड़ा, बांदीपुरा, गांदरबल, श्रीनगर, पुलवामा, अनंतनाग, बडगाम, शोपियां, कुलगाम हो गए खत्म। अब हम आएंगे अपने उन भाइयों के पास जो थोड़ा सा हमसे अलग है, जो कई बार डिमांड करते हैं अलग की। सबसे पहले बात करेंगे डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में। पहले डोडा डिस्ट्रिक्ट ही थी, अब पेपर में क्या क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पे आते हैं। According to the records of rights Misli Haqiqat, इसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो जो नाम है मेंटेन बाय द जो स्टेट रेवेन्यू अभी डिपार्टमेंट जितने भी हैं डिस्ट्रिक्ट डोडा के, उनके अगर हम बात करें इनका जो नाम है ड्राइव किया गया था कहां से? आ, पहला पॉइंट, पुराना नाम क्या था? दीदा था। अब है क्या, रिकॉर्ड रिवील करते हैं। एंशियंट राजा थे किश्तवाड़ के, जिन्होंने डोमिनेंट एक्सटेंड किया था डोडा के बियॉन्ड, और उन्होंने कहा था यूटेंसिल मेकर जो वहां पे थे दीदा, उनसे हुए मुल्तान से वहां पे शिफ्ट हुए, तो उनको सेटल करने के लिए परमानेंटली इन्होंने सेटअप किया यूटेंसिल फैक्ट्री का। दीदा यहाँ पे रुक गए, और उसके बाद कहा जाता है कि इन्हीं के नाम से थे, दीदा के नाम से ये बाद में क्या बन गया आपका डोडा। ठीक है, पहला पॉइंट तो आ गया यहाँ पे ये। दूसरी चीज, अगर हम बात करें with the advent of the time, जो दीदा नाम था वो चेंज होना शुरू हुआ आहिस्ता आहिस्ता, आपको पता है नाम चेंज होना शुरू होते हैं, और नाम आज की डेट में क्या बन गया डोडा, और इसी नाम से ही जाना जाता है। काफी कम जो हिस्ट्री है उसके बारे में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, लेकिन अगर हम बात करें जो पेपर में क्वेश्चन बन सकता है, यहाँ पे काफी सारे लोग आए, काफी सारे लोगों ने यहाँ पे राज किया। इतना बड़ा जो पैराग्राफ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा है, ये आपको सारा याद नहीं रखना, आपको बस ये याद रखना है किसने लिखा है। ये लिखा है जीटी वेगेन ने, इसके ऊपर पेपर में क्वेश्चन बना है। इन्होंने लिखा था, ये डोडा में विजिट किया था अठारह सौ उनतीस में, और इन्होंने लिखा है पूरा एक ट्रेवलॉग। आराम से सात मार्च को बैठ के सब लोग पढ़ सकते हैं, अभी इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरा इस पर लिखा हुआ है, ये पेपर में ये नहीं आएगा। हाँ, हो सकता है आपको ये पूछा जाए कि ये लिखा कब था या इन्होंने विजिट कब किया था, तो अठारह में इन्होंने विजिट किया था डोडा डिस्ट्रिक्ट में। तो ये नाम याद रखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है इस पूरे पर्टिकुलर में। ठीक है, महाराजा गुलाब सिंह ने कॉन्कर कब किया था डोडा को? 1822 एडी में इसको कॉन्कर किया गया था डोडा को। अगर हम बात करें यहाँ पे, आज एक सेकेंड इसको थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं जी। हाँ, तो महाराजा गुलाब सिंह जी ने कब कॉन्कर किया था? 1822 में किया था। डोडा विंटर कैपिटल थी किश्तवाड़ के। पेपर में पूछा जा सकता है कि अर्स्टवाइल किश्तवाड़ की कैपिटल क्या थी, विंटर कैपिटल क्या थी। अगर आप लोगों ने पढ़ा है तब तो आप इसका आंसर कर लोगे, तब आप लोग ये सोचोगे कि अच्छा डोडा तो निकला ही किश्तवाड़ से है और किश्तवाड़ तो निकला ही डोडा से है, तो डोडा कैसे हो सकती है। लेकिन पहले थी, उस समय बहुत सारे यहाँ पे आ, कहा गया है कि लोगों ने रूल किया है, जिसमें जराल रामास थे, कटोच थे, भावस थे, मनास थे। आ, आप लोग चिप देख सकते हैं, ठक्कर देख सकते हैं। आप लोग बहुत सारे लोग जो हैं देखते हैं जम्मू कश्मीर में जिनका सरनेम इस नाम से होता है, भाऊ होता है, मनास होता है, कटोच होता है। ज़्यादातर ये सब लोग डोडा से बिलोंग करते हैं। आ, तो ये पहली चीज़ आपको याद रखनी है। पूरा ट्रैवलॉग आप लोगों को नहीं पढ़ना, आ, पढ़ना होगा तो पेपर के बाद आप इसको देख सकते हैं। नेक्स्ट पे अगर हम आते हैं, क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, एक सेकेंड रुकिएगा। ठीक है, हाँ, डोडा डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो जितने क्वेश्चन डोडा के फोर्ट पे बने हैं उतने अभी तक किसी भी चीज पे नहीं बने। पहली चीज क्या है, the fort of Doda was of great interest of historians. अब क्या है ये, इसकी थोड़ी सी History आप लोग जान लीजिए। महाराजा गुलाब सिंह जब पावर में आए, इन्होंने इस फोर्ट को दोबारा से बिल्ड किया, रिपेयर किया, रिबिल्ड किया और इस फोर्ट को जो है आ, बचाया किससे, जो पॉसिबल अटैक्स हो सकते थे राजा ऑफ भद्रवाह से। ठीक है, इसके बाद सिंस डोडा क्या थी, विंटर कैपिटल थी किश्तवाड़ की, तो जो फोर्ट बनाया गया था कहाँ पे है, किस रिवर के किनारे पे है, चिनाब रिवर के किनारे पे बनाया गया था। और काफी सारी अनबेक्ड ब्रिक्स वगैरह, ये पूरा डिटेल आपको याद नहीं रखनी। लेकिन यहाँ पे एक जो जगह थी चाह बच्चा, यहाँ पे क्रिमिनल्स को रखा गया जाता था विंटर सीजन के लिए। अब ये जगह का नाम थोड़ा सा याद रख लेना, एग्जामिनर ने बहुत क्वेश्चंस बनाए हैं। आ, दूसरी चीज अगर हम बात करें तो यहाँ पे ठाकुर खान आ, खनन सिंह बल्लोरिया की अगर हम बात करें, उन्होंने तारीख राजगान जम्मू व कश्मीर में लिखा है कि there were 70 forts in Jammu province in addition to smaller one in Poonch area used to stock armaments, defence equipment and food grains. अब स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है तो ये पूछा जा सकता है कि किसने किया था या किसमें मेंशन किया है। बहुत रेयर केसेस है, इस लेवल तक जेकेएसएस भी पूछेगा, बट पता होना जरूरी है, खासतौर पे पेपर से दो दिन पहले अगर आप पढ़ रहे हैं तो याद रहेगा। जो गुच्छी मशरूम है इसे अभी तक जीआई टैग नहीं मिला, डिमांड की गई है, बट अभी तक यहाँ पे।
इसे जीआई टैग नहीं मिला है, ये भी चीज याद रखना। अगर किसको मिला है तो वो कश्मीरी सैफरॉन को मिला है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, हिस्टोरिक जो डोडा फोर्ट है डिमोलिश किया गया था 1952 में गवर्नमेंट के द्वारा, तो आज की डेट में यहाँ पे आपको स्कूल देखने को मिलेगा। ये पॉइंट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो सारा शोर मचा था वो इस क्वेश्चन के बाद हुआ था, जब हम लोगों ने नोए डिस्ट्रिक्ट शुरू की थी कि ये क्वेश्चंस क्यों जेकेएसएसबी पूछ रहे हैं, हमें क्या पता ये कहाँ से आ रहा है, तो ये सब चीजें यहाँ से पूछी गई हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें पादरी टॉप यानी कि पादरी पास जो है, ये एक काफी फेमस टूरिस्ट प्लेस है। बलेसा वाटरफॉल काफी इंपॉर्टेंट है। भद्रवाह की अगर हम बात करें, मिनी कश्मीर जिसे कहा जाता है, ये भी आपको देखने को मिलेगा। और पेपर में पूछा भी जाता है मिनी कश्मीर किसे कहा जाता है। अगर बात करें करंट इवेंट्स की, तो जो चैन सिंह थे शूटर, इन्होंने मेडल जीता था, इनको याद रखना। चत्रगला टनल हम लोगों ने कल भी डिस्कस करी थी, किसको कहां से जोड़ता है, कठुआ को जोड़ेगा डोडा के साथ, काफी कम डिस्टेंस हो जाएगा और टोटल लेंथ है 6.8 किलोमीटर। और जितेंद्र सिंह जी ने दो ब्रिजेस को इनॉग्रेट किया था, पहला पुनेजा जो कि डोडा में है और देविका हम लोगों ने कल डिस्कस किया था जो कि उधमपुर में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये तो आ गया हमारा डोडा डिस्ट्रिक्ट। अब हम चलेंगे थोड़ा सा और डिटेल में, दो हमारी लास्ट दो डिस्ट्रिक्ट्स के ऊपर हम चलेंगे, जिसमें पहली आती है रामबन। पीर पंजाल रेंज की बिल्कुल लैप में ये है। तीन डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिन्हें हम चिनाब वैली के फॉर्म में कहते हैं या याद रखते हैं। पेपर में ये भी पूछा जा सकता है कि इनमें से बताओ कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जो कि आपकी चिनाब वैली बेल्ट में नहीं आती। डोडा, किश्तवाड़, श्रीनगर, रामबन, इस तरीके से ऑप्शन दे सकते हैं। किससे अलग हुई है रामबन? रामबन अलग हुई है डोडा से, 2007 में ही अलग हुई थी। साथ ही साथ रियासी, उधमपुर, डोडा, अनंतनाग, कुलगाम के साथ बॉर्डर शेयर करती है। ज्यादातर जो चीज इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, इस लेक्चर के बाद काफी बच्चे नाराज हुए थे कि आपने रामबन के बारे में बहुत कम बताया है, तो उसके लिए माफी, लेकिन आपको मैं वो बता देता हूं जो पेपर में पूछा जा सकता है। Before the formation of J and K state in 1846, there was a small village consisting of 15 houses on the right bank of river Chenab, जिसको क्या कहा जाता था, नशबंद, जिसका नाम बाद में क्या बना, रामबन। पेपर में पहला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रामबन को पहले किस नाम से जाना जाता था, लेकिन जब राजा गुलाब सिंह आए, अब यहाँ पे एक चीज मैंने आपको पहले भी क्या कहा था, जब राजा गुलाब सिंह महाराजा बने जे एंड के के, तो उन्होंने जम्मू कश्मीर उधमपुर बनिहाल रूट को लिया श्रीनगर जाने के लिए। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा था, मैप पे चलते हैं थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। जो मुगल्स थे वो क्या करते थे, वो किस रास्ते से जाते थे, मुगल्स जाते थे हमारे इस रास्ते से, राजौरी पुंछ से होते हुए जाते थे मुगल रोड से। लेकिन जो जब डोगरा रूल आया, जब महाराजा गुलाब सिंह आए, उन्होंने कौन सा रूट प्रेफर किया, उन्होंने किया जम्मू उधमपुर बनिहाल का। रास्ता लंबा था, उस समय इतने साधन थे नहीं, तो बेसिकली रामबन को उन्होंने हॉल्टिंग स्टेशन बनाया था अपने रॉयल कारवां के लिए। और काफी सारे पक्का बिल्डिंग्स बनाए गए थे रामबन में, जिसमें एक वुडन ब्रिज भी आपको देखने को मिलता है जो कि कनेक्ट करता है, क्रॉसिंग रिवर बनाता है यहाँ पे रिवर चिनाब की। नेक्स्ट पॉइंट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अभी तक पेपर में नहीं पूछा गया, सुखदेव सिंह चानक ने अपने बुक में लिखा है, महाराजा रणबीर सिंह जो बुक है उसमें मेंशन किया गया है कि उन्होंने ऑर्डर पास किया था कि यहाँ पे जब पास करेंगे तो इसको road from Jammu to Srinagar via Banihal को जो सस्पेंशन ब्रिज है ये ये सब चीज़ें उस पर मेंशन किया गया है। तो ये आपको पहला पॉइंट याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट पे अगर हम आते हैं यहाँ पे रोड बिकेम नेशनल हाईवे। अब आज की डेट में आप लोग देख रहे हैं कि ये जो रोड उस समय थी उसको आज अभी भी अगर आप कभी गए हैं उधमपुर से आगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा फोर लेन बनाया जा रहा है, काफी डेवलपमेंट वहां पे हो रही है। But as compare to all district of Jammu and Kashmir Ramban में अभी तक उतनी डेवलपमेंट नहीं हुई। ये मेरे को आउट ऑफ द बॉक्स जाके बोलना पड़ेगा, जो कि अपने आप में ही थोड़ी सी गलत चीज है। अगर triple S library second open होगी तो हमारा टारगेट ये है कि हम पहले रामबन से ही ये चीज को शुरू करेंगे, उसके बाद चीजों को आगे कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें सनासर, यहाँ पे आपको जो है दो स्मॉल छोटे विलेज मिलेंगे और साथ ही साथ श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल जिसपे क्वेश्चंस बने हैं पेपर में, ये चनैनी नेशरी टनल के नाम से फेमस थी। अब पेपर में अगर पूछा जाएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, पहला क्वेश्चन आप मेरे को ये बताओ, ये जल्दी से आप मेरे को बताओ। बच्चे लिख रहे हैं GI tag demand for Kalari two, तो चलो ये सब तो बाद की बात है, पहले इस पे बताओ। हाँ, तत्ता पानी जो लिख रहे हैं, तत्ता पानी दो है, तत्ता पानी एक राजौरी में भी है और आपका एक रामबन में भी आएगा, लेकिन जो राजौरी वाला है वो थोड़ा सा ज्यादा फेमस है इससे। आ, हाँ, अब यहाँ पे देखो इस चीज को याद रखना, श्यामा प्रसाद मुखर्जी आपकी एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, मुखर्जी टनल आपकी एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, उधमपुर यानी कि चनैनी से ये शुरू होती है और ये जाती है आपकी रामबन, रामबन तक यानी कि रामबन में आता है नाशरी। तो ये आपको याद रखना है, एक डिस्ट्रिक्ट में नहीं है, पेपर में क्वेश्चन पूछा नहीं जाएगा वैसे। नेक्स्ट पे आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, इस पे एक डाउट थोड़ा सा बच्चों को बना है। देखो अगर हम सेंसस की बात करें तो जो हमारे सेंसस थे उसके अकॉर्डिंग अगर जम्मू कश्मीर की लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट पूछा जाएगा तो वो डोडा है। मैंने लास्ट लेक्चर में बोला था कश्मीर किश्तवाड़ के लिए, लेकिन वो बेसिकली आपकी डोडा है एज पर सेंसस लास्ट की अगर हम बात करें। इसके बाद किश्तवाड़ की अगर हम थोड़ी सी और बात करें, किश्तवाड़ को भी लैंड ऑफ सेफ्रन कहा जाता है, ये भी याद रखना। लेकिन अगर पूछा जाए सबसे ज्यादा कहाँ पे है तो वो आपको वहीं पे देखने को मिलेगा, पंपोर, और उसमें जो हम लोगों ने कल डिस्कस किया था। महाराजा गुलाब सिंह ने कब एनेक्स किया था, ये किया था 1821 में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दो बार या दो से शायद तीन बार पेपर में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ किससे अलग हुई है, डोडा से अलग हुई है। आ, और यही पॉइंट जो था इसमें कंफ्यूजन थी तो मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। किश्तवाड़ को जो एरिया है ऑलमोस्ट जो है वो माउंटेनियस है, हिमाचल और लद्दाख से मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा हिमाचल ने अभी डिमांड रखी है किश्तवाड़ के लिए वहां पे आ, कि कुछ एक पार्ट इनका है तो इनको वापस चाहिए। अब यहाँ पे जो चीजें आपको देखने को मिलेगी वो आती है सैफरॉन वैली। अब यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अभी सैफरॉन वैली अगर पूछा जाएगा तब आप लोग कश्मीर में मत जाना, तो यहाँ पे आंसर होगा यहाँ पे ठीक है, आ, आपको हो जाएगा क्लियर। तो सैफरॉन वैली कहाँ पे है? ये किश्तवाड़ में है, मुगल मैदान। मचैल वैली देखने को मिलेगी, जो मचैल टेम्पल है पाडर का, बहुत इंपॉर्टेंट Tourist Dest है। किश्तवाड़ नेशनल पार्क, अगर ये पूछा जाएगा कि लार्जेस्ट पार्क कौन सा है अभी जम्मू कश्मीर का, तो यहाँ पे याद रखना किश्तवाड़ का आप आंसर कर सकते हैं। इसके अलावा आपको काफी सारे श्राइन्स भी दिखेंगे, जिसमें आपको सबसे पहली चीज जो याद रखनी है, दुनिया की डेडलीस्ट रोड जो है, जिसे हम लोग कहते हैं क्लिफ हैंगर, वो भी आप लोगों को कहाँ पे देखने को मिलेगी? किश्तवाड़ में। किश्तवाड़ और हिमाचल प्रदेश के बीच में ये रोड है, तो ये आपको याद रखनी है। जो बच्चे लिख रहे हैं I am from Padar, कोई बात नहीं, अगर मैं कभी आया मचैल, अगर कभी आने हुआ तो मैं आपको जरूर मिलूंगा। तो यहां से ये होती है हमारी बेस डिस्ट्रिक्ट खत्म फाइनली। कल भी हम लोग चाहते तो इसको आधे घंटा और लेक्चर को खींच के खत्म कर सकते थे, लेकिन अभी एनर्जी हमारे में बची है। अब मैं आपसे पूछूंगा क्वेश्चंस, बिना ऑप्शंस के आप लोग करेंगे उसका आंसर। बहुत हो गया, मैं बहुत देर से बोलते आ रहा हूं, अब आप लोगों की टर्न है। आधा घंटा मैं आप लोगों से जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं वो क्वेश्चन पूछूंगा, आप लोग उसके आंसर करेंगे और कोशिश ये रखेंगे कि आप लोग बिना ऑप्शंस के आंसर करें। अगर बिना ऑप्शंस के आंसर करोगे तो आप लोगों को एक तो खुद में कॉन्फिडेंस आएगा पेपर से पहले, क्योंकि देखो पेपर में एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। मैं आज भी आपको लेक्चर रिकॉर्ड करने से पहले कह सकता हूं कि पेपर में आप लोगों को मिनिमम तीन क्वेश्चंस तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। नहीं आए तो वो हमारी किस्मत है, लेकिन हम लोग मेहनत कर सकते हैं, हम लोगों ने की है, सारा डेटा आप लोगों के सामने है। अब अगर ये चीजें नहीं होती तो वो अलग बात आएगी, ठीक है। तो चलो अब मैं आपसे पूछता हूं, दो मिनट की ब्रेक लेते हैं। सबसे पहले मैप को याद रख लो। पहले तो पहला क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट किन डिस्ट्रिक्ट से अलग हुई है। पहला क्वेश्चन तो मैं आपसे ये पूछता हूं, शॉर्ट में बताओ, फिर मैं जब तक क्वेश्चन जो मैंने बनाए थे उनको निकालता हूं तो आप इसका आंसर करो। कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट किस किस से अलग हुई है? गांदरबल किससे हुई है पहले तो ये बताओ। अभी रिसेंटली मैंने आपको बताया है, जल्दी से बताओ गांदरबल किससे हुई है, रियासी किससे हुई है, और साथ ही साथ मेरे को बता दो कुपवाड़ा किससे हुआ है। इन तीन पे बताओ जल्दी जल्दी से आंसर बताओ, फिर हम चलेंगे नेक्स्ट पे। जल्दी से चलो, ठीक है। अब मेरे को मेरे क्वेश्चंस भी मिल गए, बहुत खूब। स्टार्टिंग का क्वेश्चन आसान था तो कोई बात नहीं, इस पे एक्सपेक्टेड है कि आप लोग ज़्यादा आंसर करोगे। तो चलो बहुत अच्छा है, यहाँ पे आंसर हमें मिल चुके हैं, बच्चों ने आंसर करना शुरू कर दिए हैं। श्रीनगर से गांदरबल अलग हुआ है, बारा बांडीपुरा कुपवाड़ा हुए हैं बारामूला से, और रियासी हुआ है हमारा उधमपुर से। चलो पहला क्वेश्चन तो सही है, ठीक है। अब जो क्वेश्चन मैं पूछूंगा सीधा सीधा मुझे उसके आंसर देने हैं आप लोगों को, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, the Chigam national park कहाँ पे देखने को मिलेगा? जल्दी से बताओ बिना ऑप्शंस के। जो सबसे पहले आंसर करेगा उसका नाम हम लेंगे और फिर नेक्स्ट पे चल जाएंगे। The Chigam national park कहाँ पे देखने को मिलेगा? जल्दी से बताओ इसका answer. The Chigam national park Srinagar, बहुत सारे बच्चों ने पहले ही आंसर कर दिया था, तो चलो कोई बात नहीं, इस पे आते हैं।
ठीक है, वीडियो को लाइक भी कर दो ताकि हम लोगों को थोड़ी सी Motivation मिलती रहे, हम लोग आप के लिए इस तरीके से लेके आए। कौन सा ऐसा बैंक है जिसने डल लेक पे फ्लोटिंग एटीएम को अभी रिसेंटली लॉन्च किया है? जल्दी से बताओ, कौन सा बैंक है ऐसा जिसने डल लेक पे फ्लोटिंग एटीएम को लॉन्च किया है? बताओ। यहाँ पे एसबीआई बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। यूनेस्को की किस कैटेगरी में क्रिएटिव जो सिटीज हैं उसमें श्रीनगर को ऐड किया गया है? जल्दी से अब ये भी बताओ किस कैटेगरी में किया है, पहले ये बताओ, फिर नेक्स्ट पे चलेंगे। अभी मैं थोड़ा करंट अफेयर्स पे पूछूँगा क्वेश्चंस, फिर उसके बाद हम स्विच करेंगे दूसरे पे। जेके बैंक इसका आंसर नहीं है, एसबीआई सही आंसर है। पहले मेरे को बताओ जल्दी से किस कैटेगरी में मिला है? कैटेगरी फोक आर्ट किसने लिखा है? लोन इरशाद नजीर ने। क्राफ्ट एंड आर्ट, अब यहाँ पे आप लोग बताओ कौन सा है, फोक एंड आर्ट है, क्राफ्ट एंड आर्ट है, जो भी है याद रखना, इतना आपसे पूछा जाएगा। किया गया है क्रिएटिव जो क्राफ्ट एंड फोक आर्ट में, ठीक है, बिल्कुल, तो इसके आंसर आपको मिल जाएँगे। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन का, आप मेरे को बताओ आ, किसने कहा था कि जो राजौरी है उसमें आर्यन, एक सेकंड ब्रांच ऑफ आर्यंस आके सेटल हुई थी, सेटल। अब बताओ किसने कहा था ये, किसके द्वारा ये चीज कही गई है, जल्दी से बताओ, जल्दी से इसका आंसर बताओ। अब देखते हैं ये कौन आंसर करता है सबसे पहले, जो इसका आंसर करेगा उसका नाम यहाँ पर मैं लूँगा। किसके अकॉर्डिंग रजौरी में सेकंड ब्रांच ऑफ आर्यंस आके सेटल हुए थे? आ, ये लिखा है आयशा, आयशा मिंटू जी ने, प्रेगरेटर, एफ ई प्रेगरेटर के द्वारा ये कहा गया है, ठीक है। रजौरी पे बहुत क्वेश्चंस बन सकते हैं, उसमें मुझे पता नहीं क्यों ये सबसे ज्यादा चांसेस लगते हैं इसके। नेक्स्ट पे अगर हम बात करें आ, तो चलो ये भी रजौरी की अगर हम बात करें, फर्स्ट और लास्ट रूलर मेरे को बता दो जल्दी से कौन कौन से थे। फर्स्ट हिंदू रूलर जो पॉल डेनिस, पॉल रूल चला था उसके, और लास्ट मुस्लिम रूलर कौन से थे, दोनों का नाम बता दो जल्दी से, इसका आंसर बताओ। बहुत बार पेपर में पूछा गया है और ये अभी रुकेगा नहीं, आते रहेगा। पहले कौन से थे जल्दी से बताओ। ह्यूनसैंग ने नहीं कहा, ठीक है। यहाँ पे अब ह्यूनसैंग के बारे में बहुत हम लोगों ने भी हँसी मजाक किए हैं, लेकिन हर क्वेश्चन का आंसर ह्यूनसैंग नहीं होगा, ठीक है। पहले कौन से थे? पृथ्वी पॉल, ठीक है। मैंने हिंदू रूलर पूछे थे तो वो आगे पृथ्वी पॉल, और लास्ट मैंने मुस्लिम रूलर पूछे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं रखना। लास्ट कौन से थे? रहीमुल्ला खान, जिसने भी लिखा है उनका नाम अब ऊपर चला गया है, सॉरी उसके लिए, ठीक है। बहुत खूब, नेक्स्ट पे आते हैं। जल्दी से क्वेश्चंस को आज हम लोग करेंगे। नेक्स्ट पे आ जाते हैं यहाँ पे। आ, अनंतनाग का नाम पहले क्या था? पहले क्या था? एक और नाम से जाना जाता था, दो नाम से बेसिकली जाना जाता था। अब मेरे को बताओ, एक आ गया आपका बिफोर मुस्लिम रूल, ठीक है, और एक आपका आ गया जो गवर्नर के नाम पे रखा गया था, मुस्लिम गवर्नर के नाम पे। दोनों नाम बताओ जल्दी से। मुस्लिम रूल के पहले, ठीक है, एक तो आ गया कि मुस्लिम रूल के दौरान क्या था, और एक आ गया बिफोर मुस्लिम रूल। दोनों नाम बताओ। अनंतनाग के दोनों नाम बताओ जल्दी से। मराज लिख दिया यहाँ पे, ये तो आ गया आपका बिफोर मुस्लिम रूल, और दूसरा क्या था? इस्लामाबाद। इस्लामाबाद के ऊपर क्वेश्चन ये पूछा गया था कि ये पूछा गया था कौन से गवर्नर के ऊपर नाम पे रखा गया था, तो उन गवर्नर का नाम भी बता दो, ठीक है। मुगल रूल के दौरान रखा गया था, उस गवर्नर का नाम बताओ जल्दी से जिसके नाम के ऊपर ये रखा। ऐसा ऑफिशियल रिकॉर्ड्स नहीं है बट कहा जाता है। गवर्नर का नाम बताओ जल्दी से, पेपर में पूछा गया है। इस्लामाबाद बाय इरफान खान, वितस्ता सिंह, सही है यहाँ पे आंसर, इस्लाम खान के नाम के ऊपर, सही है। चलो आ जाओ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। बाईस मंडी कहाँ पे है और किसने एस्टेब्लिश करी थी? जल्दी से बताओ इसका आंसर। बाईस मंडी कहाँ पे देखने को मिलती हैं, किस डिस्ट्रिक्ट में और किसने एस्टेब्लिश करी थी? इसका आंसर दो जल्दी से। बाईस मंडी किस आ, स्टेट डिस्ट्रिक्ट में है और किसने एस्टेब्लिश करी थी? जल्दी से आंसर बताओ। जो आंसर करेगा, अभी मैं पूरा यहाँ पे कर रहा हूँ। अब बच्चे कहने कि हमने आंसर पहले किया था लेकिन आपने नाम नहीं लिखा, अब मैं यहाँ पे करूंगा। सांबा में है, ठीक है, और किसने किया है? भाविश लिख रहे हैं कि सुचेत सिंह ने किया था, ठीक है, बहुत खूब। सांबा में एक तो आपको कहते हैं सिटी ऑफ क्या डैश, बहुत इजी है, इस पर टाइम नहीं वेस्ट करेंगे। सिटी ऑफ शीट्स अभी तक हम लोगों ने बहुत बार डिस्कस कर लिया है यहाँ पे। अब मेरे को सांबा पे ही बता दो, सांबा डिस्ट्रिक्ट को बेसिकली अगर हम बात करें एस्टेब्लिश किसने किया था या फाउंडर ऑफ सांबा डिस्ट्रिक्ट कौन थे? फाउंडर का नाम बताओ, बिना ऑप्शंस के चलेंगे, आप लोग ही आंसर कर रहे हो, आप लोग ही सही आंसर कर रहे हो, इतना अब हम लोगों ने इसको कर लिया है। किसने फाउंड कर, आ, कौन है बेसिकली फाउंडर सांबा डिस्ट्रिक्ट का? जल्दी से बताओ। सिटी ऑफ शीट्स, बहुत अच्छे आंसर यहाँ पे बच्चे दे रहे हैं, जल्दी से इसका आंसर बताओ किसने किया था? हाँ, लोन इरशाद नजीर ने ही वापस लिखा, मलदेव, बिल्कुल ठीक है, मलदेव थे बेसिकली फाउंडर्स, फाउंडर किसके यहाँ पे। अब नेक्स्ट पे आते हैं एक और चीज, आ, बाबा चमियाल जो है, आप लोगों ने सुना होगा, ये एक टेम्पल अगर आप कह सकते हैं, या फिर यहाँ पे हर साल मेला लगता है, ये किस जगह पे है? जल्दी से बता दो, इसका आंसर बताओ, जल्दी से आंसर बता दो, इसका क्या होगा, किस जगह पे लगता है ये मेला भी?
सांबा ही है आंसर, तो ठीक है, सांबा में कवर हो गया। नेक्स्ट पे आते हैं। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको लेवल बढ़ाएंगे, थोड़े क्वेश्चन अब मैं थोड़े डिफिकल्ट पूछने की कोशिश करूंगा, तो थोड़ा ध्यान रखना। आ, ठीक है, अभी अभी हाल ही में मैंने आपको बताया डोडा के बारे में, जीटी वेगिन ने लिखा है, वो किस अपने ट्रेवलॉग में मेंशन किया है, किस साल में किया है, वो डेट बताओ। अभी हार्डली दस पंद्रह मिनट पहले मैंने डोडा डिस्ट्रिक्ट में डिस्कस किया है, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। पहले इसका आंसर बता दो, जो आंसर लिखेगा उसका नाम मैं लिखूंगा। आ, किस साल में मेंशन किया गया है? 1929 नहीं है, 1829। शेख रऊफ ने सबसे पहले लिखा है अठारह सौ उनतीस, सही है। ठीक है, ये चीजें जो है ना ये याद रखना, डोडा के बारे में किसने लिखा था। तो यहाँ पे पहला पॉइंट। दूसरी चीज अब मैं यहाँ पे आऊंगा, आप लोगों से पूछूंगा, आ, तो आ, मुझे सबसे पहले तो आप लोग ये बता दो, आ, एक क्वेश्चन हम यहाँ पे पूछते हैं, जो ओल्ड कुलगाम था वो किस रिवर के किनारे था? On the banks of dash. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है, बताओ जल्दी से। अब देखते हैं कौन इसका आंसर करेगा सबसे पहले। ओल्ड कुलगाम किसके बैंक पे था? कुलगाम अभी डिस्कस किया, लेकिन यहाँ पे मैंने ये डिस्कस नहीं किया, जल्दी से बताओ। अठारह सौ उनतीस सही है, इस पे बताओ। ऑन द बैंक ऑफ, जल्दी जल्दी से बताओ। हाँ, यहाँ पे सबसे पहले जिसने आंसर लिखा है मैं उसका नाम लूंगा, बेशक ऊपर जाना पड़े चैट में। हाँ, तो शालू शान ने लिखा है सबसे पहले कवल, कवाल या कवल, जिस भी तरीके से आप इसको कहते हैं, बहुत सही है। ठीक है, नेक्स्ट पे आ जाओ जल्दी, अब लास्ट पे चलेंगे, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। सिराजुद्दीन, सिराजुद्दीन को किसने अपॉइंट किया था पुंछ का गवर्नर? जल्दी से बताओ, पुंछ का गवर्नर सिराजुद्दीन को किसने एज अ रूलर किसने अपॉइंट किया था? कौन से मुगल रूलर ने किया था? इस तरह हिंट मैं आपको दे देता हूं, किसने किया था जल्दी से बताओ, उसका नाम लिखिए यहां पे जल्दी से। जहांगीर, सबसे पहले लिखा है भावेश जी ने, जहांगीर ने। ठीक है, जहांगीर ने किसमें मेंशन किया है उस पेड़ के बारे में जिसकी एक भी डाल को खींचो तो वो पूरा टूट जाएगा, और किस डिस्ट्रिक्ट में आपको वो देखने को मिलेगा? जल्दी से बताओ उस पेड़ का नाम और किस डिस्ट्रिक्ट में। अभी डिस्कस किया है पांच मिनट पहले। ऑप्शन लेके आऊंगा, सब बच्चे आंसर कर देंगे, बिना ऑप्शंस के देखते हैं कितने बच्चे आंसर करते हैं। जल्दी से बताओ तुजुक जहांगीरी जो भी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया उसमें बताओ कि इनका आंसर बताओ किस जगह में है। हलथल, भावेश जी वापस से सबसे पहले लिख रहे हैं यहाँ पे, और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम बडगाम में। ठीक है, बडगाम में कौन सा पेड़ है? हलथल, बिल्कुल सही। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपसे पूछता हूं, एक सेकेंड रुकिएगा, थोड़ा सा क्वेश्चन आप अच्छे लेवल का पूछेंगे। गुरुद्वारा नंगाली साहब आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा, किस डिस्ट्रिक्ट में है गुरुद्वारा नंगाली साहब, किस डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखने को मिलता है? टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, काफी फेमस है, काफी इंपॉर्टेंट है, आ, किस डिस्ट्रिक्ट में है जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ इसका आंसर। पुंछ। अतुल शर्मा ने आंसर लिखा है सबसे पहले, सही है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब जल्दी चलेंगे, थोड़ा सा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अंडोत्रा क्लैन जो है, हम लोगों ने कल डिस्कस करा था, अंडोत्रा क्लैन हमारा किस जगह पे आता है? कठुआ में, ठीक है। बेसिकली जो किनके तीन बेटे थे जिन्होंने एस्टेब्लिश करे थे तीन हैमलेट्स अलग से, उनका नाम बताओ पहले तो। कौन लेके आए थे जिनके तीन बेटे थे, उनके नाम नहीं पूछे मैंने, पूछा है किनके बेटे थे तीन, उनका नाम बताओ। क्वेश्चन आई होप आपको समझ आ गया होगा अभी तक। पहले इसका आंसर बताओ, जल्दी से इसका आंसर बताओ। आप देखते हैं ये कौन बताता है, जल्दी से आंसर बताओ, फिर नेक्स्ट पे चलेंगे। जोध सिंह, डिजिटल रोहित ने लिखा है जोध सिंह, ठीक है। इनके तीन बेटे थे, आगे फिर हम लोगों ने पूरा डिस्कस किया था। हरिदेव इसका आंसर नहीं है, ठीक है, यहाँ पे ये गलती है नहीं। नेक्स्ट पे आते हैं जल्दी से, अब लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फिर इस सेशन को खत्म कर देंगे। आ, नूराबाद किस जगह का नाम चेंज किया था जहांगीर ने, जल्दी से बताओ। किस जगह का नाम चेंज करके नूराबाद रखा गया था, ये बताओ, जहांगीर के द्वारा किस जगह का नाम, जल्दी से बताओ। टजवाल, तर्फ, मुंजाली और तर बजवाल वृंदा मनहास लिख रहे हैं, बिल्कुल सही है, लेकिन पहले मेरे को इसका आंसर बताओ। चडोरा का, ठीक है, चडोरा किस डिस्ट्रिक्ट में है? कुलगाम बच्चे लिख रहे हैं। आ, चलो आ, अगर आप लोग अभी भी यहाँ पे आप भी सेशन के बाद भी जो कुलगाम लिख रहे हैं तो बहुत गलती है थोड़ा सा, कोई नहीं, कुलगाम बडगाम बहुत कंफ्यूज करते हैं, आप लोगों की गलती नहीं है, मुझे भी करते हैं, बट थोड़ा ध्यान से, ठीक है। पेपर आप लोगों का, मेरा नहीं। नेक्स्ट पे आते हैं यहाँ पे, आ, अब लास्ट क्वेश्चंस पे चलेंगे, ज्यादा मैं टाइम नहीं करूंगा। जुगू खैरान कहाँ पे है, किस जगह में आप लोगों को देखने को मिलेगा? जुगू खैरान किस जगह में आप लोगों को देखने को मिलेगा? अब मैं क्वेश्चन लिखता हूं, आप लोग आंसर लिखते चलना, फिर एक ही साथ डिस्कस करेंगे। देविका ब्रिज कहाँ पे है, जुगू खैरान कहाँ पे है, और फर्स्ट रैंक किस डिस्ट्रिक्ट का आया है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में? डिस्ट्रिक्ट पूछिए यहाँ पे मैंने, ठीक है। पहली डिस्ट्रिक्ट बताओ जो टीबी फ्री बनी, अब ये चार क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, चारों के आंसर लिखते रहो, जल्दी से बताओ। बडगाम टूरिस्ट विलेज, ठीक है। नेक्स्ट पे आओ, देविका ब्रिज कहाँ पे है? उधमपुर में, ठीक है। दोनों का आंसर उधमपुर है तो ठीक है, यहाँ पे दोनों का आंसर क्लियर होगा। टीबी फ्री ब्रिज कौन सी है? टीबी फ्री भी बता दो जल्दी से। बारामूला फर्स्ट रैंक नहीं है, उसमें उधमपुर था, ठीक है। अब इसका आंसर बताओ, ये कहाँ है? तो ये भी है आपका बडगाम में, ठीक है। ये करंट अफेयर्स के थे क्वेश्चंस। अब लास्ट पे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चंस अब मैं आपसे पूछूंगा और इस सेशन को करेंगे खत्म। आप लोगों को एक और चीज मैं यहाँ पे अभी अभी आप लोग हमारे साथ जुड़ा, मेरे को एक चीज बता दो, क्या आप लोगों को कल और परसों History या Geography के एमसीक्यूज चाहिए या फिर अब आपको लाइव सेशन नहीं चाहिए पेपर से पहले? मैं आप कल आपके लिए लास्ट मिनट टिप्स ला के खत्म कर दूंगा, तीन फिर चार और पांच तारीख आपकी अपनी है, जो मर्जी आप लोग कर सकते हो। कल हम लोग डिस्कस करेंगे फाइनेंस Accounts Assistant को लेके लास्ट मिनट टिप्स, पेपर में कैसे अभी भी हम लोग पांच से छह मार्क्स अपने बढ़ा सकते हैं, उस पर हम लोग कल डिस्कशन करेंगे। तो थोड़ा सा वहां पे हम बात करेंगे, ठीक है। तो कल हम लोग करेंगे इसको खत्म। आ, अगर चाहिए होगा तो हम लोग तब भी ले आएंगे Geography या उसके, तो कोई बात नहीं, अभी आपकी तैयारी तो हो चुकी है, तो इसको अब इस एमसीक्यूज को भी यहीं पे रोक देते हैं। अब आप लोग अपना पढ़ सकते हैं आराम से। कल हम लोग एक लास्ट डिस्कशन राउंड लेके आएंगे, रात को ठीक नौ बजे लाइव क्लास होगी, जिसमें हम लोग क्या क्या छोटी छोटी चीजों की गलतियां जो अवॉइड करके अभी भी अपने नंबर पांच से सात बढ़ा सकते हैं फाइनल पेपर में, उस पर बात करेंगे। क्या कितना रिस्क ले सकते हैं, कितना गेस वर्क कर सकते हैं, क्या क्या चीजें हमें हेल्प करेगी, तो वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। क्योंकि देखो पढ़ तो आप लोगों ने अब सारा लिया है, अब आप लोगों को इस टाइम पे किसी भी चीज की जरूरत नहीं है, आप लोगों को कोई गाइडेंस कोई स्ट्रेटेजी किसी की जरूरत नहीं है। बस रिलैक्स जितना रहोगे ना उतना आप लोगों को फायदा मिलेगा, ये चीज बस याद रखना। जितना रिलैक्स आप, आपका दिमाग होगा उतना ही ज्यादा आप लोग पेपर में अच्छा करके आओगे। बस आप लोगों को यहाँ पे इतनी ही चीज मैं कहूंगा। देखो पेपर में क्या है, पढ़ा सब लोगों ने है, सब लोगों ने मेहनत करी है, सब लोग पेपर देने जा रहे हैं। मेन क्या है, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो एक रिस्क फैक्टर होता है, दिमाग किसका कितना काम है। क्योंकि देखो जो TRIPLE S नाम लिखा है ना यहाँ पे, अभी तक जो चीजें हम लोग करते आ रहे हैं वो होती है StudyPlan, जो आपको पढ़ाया गया है सारा, क्या क्या चीजें पढ़ी हैं। एक उसके बाद आती है स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तभी आप लोग तीसरे एस तक पहुंचोगे जो कि आपका सक्सेस है। अब ये स्ट्रेटेजी लास्ट मिनट में क्या क्या चीजों का ध्यान रखना है, देखो मैं बार बार अगर एक चीज रिपीट कर रहा हूं तो उसके पीछे कोई ना कोई वजह है। मैंने बहुत पेपर दिए हैं, मैंने बहुत पेपर फेल किए हैं, मैंने पास भी किए हैं। रीजन सिर्फ एक है, जितना आपका दिमाग काम होगा ना आज भी कह रहा हूँ, ये चीज़ें मेरे साथ बच्चों ने बात की है, फिर वो जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग हो, ठीक है, जो बच्चा शांत रह के गया वो घर पे अगर 50 स्पीड लेके आता है, पेपर में 54 लेके आया है। जो बच्चा शांत नहीं है वो पेपर में अगर 80 स्पीड लेके आता है, घर पे 80 लेके आता है, पेपर में 60 भी नहीं लेके आया। तो ये चीज़ें ऑब्वियस हैं, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग इसमें अपना लगा के चलना, दिमाग जितना शांत उतना बेटर रिजल्ट। बस इतनी सी चीज को दिमाग में याद रखो, जब भी कभी लगेगा कि पेपर फेल हो जाएगा। देखो एक छोटी सी चीज हमेशा याद रखना मेरी, हमेशा आउटकम के बारे में सोच के चलो। आज हम बात करते हैं, मान लो दो सेकंड के लिए क्या आउटकम हो सकता है। बहुत बच्चों ने बहुत मेहनत की है, या तो हम लोग क्या करेंगे, या तो हम पेपर को पास करेंगे, या तो हमारा जो रिजल्ट है वो डिले हो जाएगा हमारा, यानी कि पास नहीं हो पाएगा। दो ही चीजें हो सकती हैं ज्यादा से ज्यादा। अब मान के चलो पास हो गया तो क्या, अगर आप लोगों की एज मान लो 25 से 30 साल है या 32 साल है या 35 साल है, अगर आपके पास अभी अपॉर्चुनिटी सामने आएगी, क्या मान लो कल को हमारा नायब तहसीलदार का पेपर निकलता है, कोई एक बड़ी पोस्ट और निकलती है, क्या आप लोग इसके बाद अप्लाई नहीं करोगे? क्या आप लोग फाइनेंस Accounts Assistant क्वालिफाई करने के बाद बस यहीं पे रुक जाओगे? पहला क्वेश्चन मेरा यहाँ पे आंसर करो, ठीक है। नहीं रुकोगे ना, आप लोगों ने पढ़ना ही है। इतनी तैयारी जो डेढ़ साल की की है उसको वेस्ट थोड़ी ना करोगे। अगर आपकी एज छोटी है, आप किसी बड़े एग्जाम के लिए जाओगे, मान लो अगर आपका नहीं हो पाता, कल का पेपर छह तारीख को अच्छा नहीं होगा, तो आप लोग क्या करोगे? तो भी आप लोगों का क्या है कि तैयारी की थी, थोड़ा सा और मेहनत करेंगे, वापस तो थोड़ी ना रुकेंगे। जब हमारा अल्टीमेट गोल ही ये है कि हम लोगों को चीज़ों को कंटिन्यू करना है, तो फिर टेंशन लेने की ज़रूरत क्या। और याद रखना, पहले सिलेक्शन लेना कोई बड़ी बात नहीं है। हर साल दुनिया पेपर निकालते हैं, एक सिर्फ पेपर है ये, हर साल हजारों की तादाद में लोग पेपर निकालते हैं। आप ही की तरह लोग थे जिन्होंने पंचायत Accounts Assistant निकाला, आप ही की तरह लोग थे जिन्होंने जेके बैंक निकाला, आपकी ही की तरह में लोग हैं जो बैंक के पेपर निकालते हैं, आपकी तरह ही लोग हैं जो एसएससी के पेपर निकालते हैं। पहले अपॉर्चुनिटीज में निकालने वाले बच्चे कम होते हैं, लेकिन कोशिश ये रखनी है कि हम कभी ना कभी फाइनली इसको खत्म कर ही देंगे। अगर इतनी मेहनत करके अभी आप लोग यहाँ तक पहुंचे हो ना, तो आप लोग डेफिनेटली फाइनल तक भी जाओगे। तो ये चीज अप्रोच दिमाग में रखना। बाकी ऑल द बेस्ट सबको। आज के लिए कल एक प्रॉपर सेशन लेके आएंगे, पूरा सिलेबस यहाँ पर रखेंगे, डिस्कस करेंगे, तो उसके बाद हम बात करेंगे, ठीक है। तो जेकेएसएसबी के जो बच्चे हैं, जिनके लिए जो लोग लिख रहे हैं कि कब से स्टार्ट होंगे ऐसे सेशन, देखो जेकेएसएसबी अभी हमारा जो है रिसेंट एग्जाम है जेकेपीएसआई का। अब जेकेपीएसआई के चक्करों में मैं फाइनेंस Accounts Assistant के बच्चे जो हमारे साथ डेढ़ साल से जुड़े हैं उनको लास्ट मिनट में तो नहीं ना छोड़ूंगा। और जेकेपीएसआई का सिलेबस जो बच्चे शोर डाल रहे हैं कि नब्बे परसेंट से ज़्यादा सिलेबस आपका खत्म हो चुका है, जैसे जिस दिन हम लोगों का 6 मार्च को ये खत्म हो जाएगा ना, उसके बाद 7 से लेकर 27 तक डेली लाइव सेशंस होंगे, डेली एमसीक्यू सीरीज होंगे। अकेला अभी मैं कर रहा हूँ, उस टाइम पे सारी टीम करेगी। तो जेकेपीएसआई वाले तो टेंशन फ्री रहो, 20 दिन में आपका कंपटीशन इतना हाई करवा देंगे कि आप लोगों को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसकी क्लासेस कब आएंगी इसकी गारंटी भी आज देता हूं मैं यहाँ पे, ठीक है। जेकेपीएसआई का लेवल भी, Cut off भी आपका बढ़ा देंगे, घबराओ मत। बाकी मेहनत करते चलो, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। ऑल द बेस्ट जितने भी बच्चे हमारे फाइनेंस की तैयारी कर रहे हैं ना, मुझे पता है, मुझे पता नहीं क्यों बहुत उम्मीदें हैं आप लोगों से, और आप लोग करोगे क्वालिफाई, मुझे आपका ये भी पता है। तो bye bye, take care, all the best, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए इतना ही रखेंगे।